कल्याण के आधारवाड़ी जेल में मंगलवार सुबह एक न्यायिक बंदी को सात अन्य दोषियों ने पत्थरों और बाल्टी से बुरी तरह पीट दिया। इस पिटाई में एक कैदी की आंख और सिर गंभीर रूप से जख्मी हो गए। इस मामले में न्यायिक निरोधक आदेश के आधार पर महात्मा फूले पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज की गई है। पुलिस की प्रारंभिक जांच रिपोर्ट के मुताबिक हरियाणा के रेलवे सुरक्षा बल में कार्यरत एक जवान रिमांड के तौर पर आधारवाड़ी जेल में बंद है। संबंधित न्यायबंदी जवान मंगलवार की सुबह जेल के सार्वजनिक नल पर खड़ा था। उसके बगल में एक और बंदी खड़ा था। यह बंदी जेल की आंतरिक सेवा में वार्डन के रूप में काम करता है। अचानक जेल के सात अन्य कैदी गार्ड की ओर दौड़ पड़े। इससे पहले कि वे कैदी गार्ड को पीट पाते, जवान ने हस्तक्षेप किया और सभी सात लोगों को वहां से वापस भेज दिया। इन सब बातों से सातों कैदी नाराज हो गए। इस घटना के बाद न्यायबंदी जवान शौचालय में चला गया। जब जवान शौचालय से बाहर आया तो सातों कैदियों ने उन्हें पत्थरों और बाल्टियों से पीटा। इस पिटाई में कैदी की आंखें और सिर जख्मी हो गए। इस मामले में आधारवाड़ी जेल के एक अधिकारी ने घटना की लिखित जानकारी महात्मा फूले चौक पुलिस स्टेशन को पत्र देकर दी है और अब महात्मा फूले पुलिस ने मामले को गंभीरता से लेते हुए सात दोषियों के खिलाफ अपराध दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।